हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बेक टू माई चैनल, आज मैं आपके लिए एक नया वीडियो लेके आई हूँ, जिसमें मैं बात करने वाली हूँ कोलियस के प्लांट के वारे में, मैं आपको बताऊंगी कि कोलियस का प्लांट कैसे आप लंबे समय तक अपने गार्डन में रख सकत हैं, तो आए फ्रेंड्स बात करते हैं, कोलियस के प्लांट पे, प्लीज जिन लोगों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए और सेर कीजिए, आए फ्रेंड्स वीडियो अकसर तेज धूप के काण भी खराब हो जाता है, इसलिए इस बात का ध्यान रखना चाहिए, कि इस प्लांट को किसी ऐसी जगे पर रखिए, जहां पर इसको सुबे की ही धूप मिले और दुपहर की तेज धूप से इन प्लांट को बचाया जा सकता है, इसलिए आपके नह से ये प्लांट खराब हो जाता है साथ कोलेस का प्लांट over watering की बज़े से भी खराब हो जाता है इसलिए इसे कभी भी बहुत ज्यादा पानी नहीं देना चाहीं और साती साथ इस बात का भी ध्यान रखना चाहिए कि पानी आप डालें और प्लांटर से पानी नीचे डैनेज होल से निकल जाया, पानी ठहरना नहीं चाहिए, क्योंकि जब पानी ठहर जाता है तो इसकी रूट्स गल जाती है और प्लांट अक्सर मर जाता है, साथ ही साथ इस प्लांट को लगाते समय इस बात का भी ध्यान और इस प्लांट को लगाते समय प्लांटर का डैने जोल हमेशा खुला रहना चाहिए जिससे पानी आराम से नीचे निकल जाए आपका प्लांट हेल्दी रहेगा इस तरीके से आप लगाएंगे और इसकी पत्तियां भी नहीं गिरेंगी और बढ़िया से आपका प्लांट चल पर उस पानी का इस्प्रे करिए आपकी पत्तियां देखिए कितनी हरी हुरी और कलर्फुल होती है इस प्लांट को आप कटिंग के द्वारा ग्रो भी कर सकते हैं यह प्लांट मैंने कटिंग से ही ग्रो किया हुआ है अगर आपका प्लांट मर जाता है तो आप कटिंग से द प्लांट को इजली ग्रो कर सकते हैं यही छोटी छोटी बाते ध्यान रख करके आप अपने कोली इसके प्लांट को मरने से बचा सकते हैं और अपने प्लांट को पाथ हरा भरा और बुशी बना सकते हैं इस प्लांट को बुशी बनाने के लिए आपको इसकी पिंची करते रहन चाहिए उपर से छोटी छोटी टिप आप कटिंग लगा देंगे तो चलती रहेंगी और आपका प्लांट भी खुब बुसी बन जाएगा घना हरा भरा सो फ्रेंड्स वीडियो कैसा लगा वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए बाई बाई